हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी मुंह में घुल जाने वाले मुरब्बे की रेसिपी शेयर करूंगी। यकीन मानिए ये आप सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर आंवले लिए हैं। ये आधा किलो आंवला है जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है। इस मौसम में ये बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो इसमें हम सबसे पहले छेद कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये कांटे के चम्मच लिया है। इसमें हम पूरे अच्छे तरीके से जितना हो सके हमें अच्छे से इसमें छेद करना है। ये देखिए इस तरीके से जितना अंदर तक आप प्रेस करेंगे मुरब्बे उतने ही अच्छे बनते हैं। तो इसे बहुत ही सावधानी से हम इस तरीके से छेद करेंगे। ये बहुत ही टाइट होते हैं, इसमें छेद करना थोड़ा मुश्किल होता है, पर इसके अगर आप बहुत ही टेस्टी मुरब्बे बनाना चाहते हैं तो थोड़ी मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैं आपको पास से दिखा दूँ, मैंने इस आंवले को चारों तरफ बिल्कुल अच्छे से छेद कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं आपको थोड़ा दूसरा तरीका भी बता दूं। तो सबके घरों में ये स्वेटर बनाने वाला सिलाई होता है, तो इसे भी यहाँ पर हम आसानी से छेद कर सकते हैं। इससे भी इसमें बहुत ही अच्छे से छेद हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे आंवले को दोनों तरीके से छेद किया है। तो आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, जो भी आपको आसान लगे। बस हमें ध्यान रखना है कि छेद बिल्कुल अच्छे से होने चाहिए ताकि हमारे मुरब्बे बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से। तो इसी तरीके से मैंने बाकी के आंवले भी यहाँ छेद कर लिए हैं। अब हम इसे पानी में डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने उतना ही पानी लिया है जिसमें सारे आंवले अच्छे से डूब जाएं। जितना आप बना रहे हैं उस हिसाब से पानी ले लें। अब पानी में हम डालेंगे चूना। ये आधा चम्मच चूना है। ये नॉर्मल जो खाया जाता है पान के साथ वो चूना है। इसे डालकर हम थोड़ा अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें हम डाल के आंवले को रात भर इसे हमें ऐसे ही रहने देना है, जिससे आंवले के अंदर जो थोड़ा कच्चापन होता है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बाहर निकल जाता है और हमारा आंवला का मुरब्बा बहुत ही टेस्टी बनता है। तो यकीन मानिए अगर आप ये छोटी-छोटी बातों को ध्यान देंगे तो आपका आंवले का मुरब्बा बहुत ही टेस्टी बनेगा और बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। बहुत दिनों तक ये ऐसे ही रहने वाला है। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे वापस थोड़ा सा मिला लिया है। अब इसे हम रात भर या फिर छः से सात घंटे के लिए भिगोकर ऐसे ही रखेंगे। आप सवेरे देखेंगे इसके पानी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से इसका पानी का कलर देखिए थोड़ा चेंज हो चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसे अच्छे से तीन से चार पानी बिल्कुल धो लेना है हमें। ये देखिए यहाँ पर सारे आंवले को मैंने अच्छे से धो लिया है। उस पानी से निकालने के बाद तीन से चार बार मैंने सादे पानी से इसे धोया है। ये देखिए इसके छेद अब बिल्कुल अच्छे से आपको दिखते होंगे। अब हम इसे थोड़ा सा उबाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी उबालने के लिए रखा है, उतना ही पानी जिसमें हमारे आंवले डूब जाए। पानी में जब उबाल आ जाएगा तब हम इसमें आंवले डाल देंगे। तो यहाँ पर आंवले डालने के बाद चार से पाँच मिनट तक मैं इसे उबालने वाली हूँ। ध्यान रखें कि इसे बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है। दो मिनट के लिए इसे ढक देंगे।
दो मिनट बाद इसे वापस हम चेक कर लेंगे। इसे थोड़ा सा हाथों से निकाल कर बाहर हम थोड़ा सा चेक कर लेंगे। जब ये सॉफ्ट हो जाएँगे तो हम गैस बिल्कुल भी बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो चुका है पीले कलर में। यहाँ पर हमारे आंवले अच्छे से उबल चुके हैं। तो अब यहाँ पर गैस बंद कर देंगे और पानी से सारे आंवलों को निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप इसे हाथों से भी थोड़ा सा टच कर देख लीजिएगा। ये देखिए चार से पाँच मिनट उबालना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं उबालेंगे। तो यहाँ पर इसी तरीके से मैंने सारे आंवले को पानी से निकाल लिया है। ये देखिए इस तरीके से इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद इसे हाथों से दबा लेंगे। इसके अंदर जो पानी गया है उसे हम बाहर निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से आंवले भी बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर मेरे सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर आंवले को दो से तीन घंटे के लिए तेज़ धूप में रख देंगे। तो ये देखिए धूप में रखने के बाद हमारे आंवले का कलर भी थोड़ा चेंज हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से आप इसे हाथों से थोड़ा सा प्रेस करके देख लीजिए, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो इतना ही हमें सुखाना है इसे। अब इसका चाशनी बना लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधी कटोरी पानी ली है। अब इसमें हम शक्कर डालेंगे। पानी में थोड़ा सा उबाल आ जाने देंगे, उसके बाद इसमें शक्कर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो शक्कर लिया है। जितना मैंने आंवला लिया है उतना ही शक्कर लिया है। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का आंच मीडियम रखेंगे या फिर कम रखेंगे और धीरे धीरे इसे चाशनी बनने देंगे। तेज़ आंच में चाशनी बनाने से जब आप इसमें आंवला डालते हैं तो बहुत ही जल्दी वो टाइट होने लगते हैं। तो यहाँ पर कम आंच पे या फिर मीडियम आंच पे धीरे धीरे चाशनी को हम पकने देंगे। ये देखिए थोड़ा सा टाइम लगता है इसे बनने में। इस तरीके से मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा मिक्स कर लिया है। मैं यहाँ पर सिर्फ आधा किलो का मुरब्बा बना रही हूँ, इसलिए मैंने आधा किलो ही चीनी ली है। आप जितना बना रहे हैं उतना ही चीनी को बढ़ा लें। ये देखिए इस तरीके से बीच बीच में से चलाते रहेंगे। पानी थोड़ा सा कम या अधिक आप कर सकते हैं, उसमें कोई बात नहीं है, क्योंकि हम इसे लास्ट में उतना ही गाढ़ा करेंगे जितना हमें चाशनी तैयार रखना है। ये देखिए इस तरीके से। तो अगर आप सारी चीज़ों को यहाँ ध्यान देंगे तो यकीन मानिए आपके आंवला का मुरब्बा बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो यहाँ पर देखिए अगर आप फर्स्ट टाइम भी चाशनी बना रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल पतला है। अब धीरे धीरे इस तरीके से इसमें बबल्स आने लगते हैं और धीरे धीरे बिल्कुल गाढ़ा होने लगेगा। ये देखिए इस तरीके से, इसी तरीके से मैं यहाँ मिक्स करते रहूँगी। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। तो इलायची पाउडर के लिए मैंने यहाँ पर इलायची को कूट लिया है, उसके बीज को कूट लिया है और उसे डाला है। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो आप उसे भी यूज़ कर लीजिए, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगने वाला है। इसे भी थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। तो चाशनी बनने के लिए 20 से 25 मिनट लगते हैं। तो ये देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ पर इसे बीच बीच में चलाते रहूँगी। तो आंवले के सीज़न में आप आंवले का मुरब्बा या फिर आंवले का अचार ज़रूर बनाइए। ये खाने में जितना टेस्टी लगता है उतना ही हेल्दी होता है। आंवले के अचार की रेसिपी भी मैंने अपने चैनल में डाली है, उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी चाशनी रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें आंवले को डाल देंगे।
कभी कभी क्या होता है, जब हम आंवले डालते हैं ना तो चाशनी बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगता है, तो आपस में सटने लगते हैं चाशनी और आंवले। तो उस टाइम में आपको करना क्या है, बस थोड़ा सा पानी दो तीन चम्मच और डाल दीजिए, इससे वापस से चाशनी थोड़ा सा पतला हो जाएगा। क्योंकि आंवले को हमने बिल्कुल भी सुखा लिया है, इसके अंदर से कोई भी रस या जूस नहीं निकलने वाला जो हमारे चाशनी को पतला करेगा। तो इसलिए हमें चाशनी ही परफेक्ट तैयार करना है। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें अभी भी बहुत ही बबल्स आ रहे हैं, धीरे धीरे सारे बबल्स कम हो जाएंगे तो हमारी चाशनी रेडी हो जाएगी। जितना गाढ़ा रखना है उतना ही हमें इसे पकाना है। ये देखिए अभी मैं आपको इसको ऊपर उठा के देख रही हूँ, इसमें बबल्स दिख रहे हैं, पर ये जब बबल्स हट जाते हैं तो ये अभी भी थोड़ा सा पतला रहता है। तो यहाँ पर मैं इसे गाढ़ा करने वाली हूँ, बिल्कुल हनी के जैसे। हनी जितना गाढ़ा रहता है मैं इसे उतना ही गाढ़ा रखने वाली हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे आंवले के मुरब्बे तैयार हैं। चाशनी भी आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा कितना गाढ़ा है। ये देखिए इस तरीके से ये कितने अच्छे से फूल चुके हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसकी चाशनी भी मैं आपको दिखा दूँ। ये देखिए दिख रहा है ना कितना अच्छा। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज की रेसिपी कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। तब तक के लिए थैंक यू.